नमस्कार दोस्तों, तो हाजिर हैं हम एक नए वीडियो के साथ, कुछ नई जानकारी के साथ आपके सामने, आज जानते हैं ऐलोवेरा के फायदे, यह डाइबिटीज में बहुत फायदा करता है, और इसके बचाओ के लिए आपको रोज दो चमबच ऐलोवेरा जूस जरूर पीना चाहिए, यह ब्लड शुगर को नियंतरित करता है, साथी साथ हार्ट की बीमारियों में भी यह बहुत लाबकारी है, इसका जूस शरीर से विशैले पदार्थों को बाहर निकालता है, उसके साथी अपच, कब्ज दूर करता है, हमारी पाचन शक्ति को अच्छा करता है, और शरीर का ब्लड सर्कुलेशन भी अच्छा करता है, इसके साथी खून की कमी को भी तूर करता है, अगर हम एलोवेरा का पल्प, यानि कि इसके बीच में जो सफेद सफेद गूदा होता है, इसका पत्ति छीलने के बाद निकलता है, उसे आप घाव पे लगाते हैं, तो घाव बहुत जल्दी भर जाता है, और फंगल इंफेक्शन भी नहीं होता है आपको, साथी साथी हमेरे शरीर के वेट को भी नियंतित करता है, अगर लीवर में प्रॉबलम है, तो आप इसके दो चमच रश में चुटकी भर हल्दी मिला कर पीजिए, कैसे खाना पड़ जल्चे, और अगर आप इसके जल में थोड़ा सा गुलाब जल मिलाकर लगाते हैं, आँखो के चारूर, और रात में लगाकर छोड़ दीजिए और सुबह धुलिए, तो डार्क शलकर आपके कम होते हैं, यानि आँखों के चारूर जो काले गीरे पर जाते हैं, वो भी कम ह यह हमारी रोग प्रतिरोधक शम्ता को भी बढ़ाता है और शरीर के बढ़े हुए कॉलेस्ट्रॉल को भी कम करता है। साथी साथ हार्ट को स्वस्थ रखने के साथ साथ अगर कहीं ब्लॉकेज हो रहा है तो उसे भी ठीक करता है। जोइंट स्पेन हो रहा है तो भी फाइदा होता है। और अगर हम इसका जल बालो में लगाते हैं थोड़ा सा आमला जूस के साथ या आमला का पाउडर मिक्स करके तो बाल आपके काले, घने और मजबूत होते हैं। अगर इसकिन कहीं जल गई है तो उस पर तुरंट अगर हम इसका जल लगा देते हैं यानि जो इसका गुदा है वो लगाते हैं तुरंट तो छाला नहीं पड़ता और आराम भी मिलता है। इसका रस आपको पीना कैसे है। दो चमच रस ले लीजिए इसका ऐलोवेरा का उसको खाली पेट सुबह सुबह लीजिए। और ऐसा ही आप शाम को भी करें। अगर आप इसका रस आवला रस के साथ लेते हैं तो आँखों को भी लाब होता है। साथी साथ हार्ट को भी लाब होता है। तो इतने सारे गुड़ों से भरपूर आपका एलोवेरा है। तो इसको यूज कीजिए। और इसका फाइदा आपको खुद देखने को तो मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।